So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज आज हमारा ये सेकंड लेक्चर होने वाला है सेकंड चैप्टर का। फर्स्ट लेक्चर आप लोग देख चुके होंगे, आई होप आपको बहुत पसंद आया होगा। तो गाइज आज हम जिस बारे में बात करेंगे वो हमारा लेक्चर क्या होने वाला है, लॉस्ट स्प्रिंग, जो हमारी स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड है, अनीस जंग ने जिसे लिखा है। इस चैप्टर को हम लोग line to line and word to word translation के जरिए समझेंगे और कहाँ कौन क्या महसूस कर रहा है उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। तो मेरे साथ रहिए इस जर्नी पे और हम लोग देखते हैं कि भाई हम अनीस जंग के नज़रिए से, अनीस जंग ये है हमारी, है ना, जो लेखिका है, बॉर्न इन 1964, इनका जन्म 1964 के अंदर हुआ था, राउरकेला इंडिया के अंदर। तो पहला पार्ट जो है हमारी स्टोरी का, sometimes I find a rupee in the garbage, कई बार मुझे कचरे के ढेर में एक रुपया मिल जाता है। इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। तो गाइज हम ये पूरी की पूरी कहानी जो है ये अनीस जंग के नज़रिए से देखेंगे, यानी हम हमेशा उसके पीछे खड़े रहेंगे। वो जहाँ जहाँ जाएगी, जहाँ जहाँ घूमेगी, जहाँ जहाँ जिससे जो बात करेगी, जैसे रिएक्शंस वो देखेगी, जैसा सवाल वो पूछेगी तो हम उस सवाल को महसूस करेंगे, जैसा जवाब वो सुनेगी तो उस जवाब को सुन करके हमें कैसा लगेगा, हम उस चीज़ को महसूस करने का प्रयास करेंगे। ठीक है गाइस, तो चलिए चलते हैं यात्रा पे। Why do you do this, तुम ये क्यों करते हो? तो वह किससे पूछ रही है और क्या पूछ रही है? तो वो साहिब आलम से पूछ रही है, जो एक कचरा बीनने वाला छोटा सा लड़का है, उससे वह पूछ रही है कि तुम कचरा क्यों बीनते हो, तुम ये क्यों करते हो। आई आस्क्ड साहिब, मैंने साहिब से पूछा, whom I encounter every morning, जिससे मैं मिलती हूँ या जिससे मैं देखती हूँ प्रतिदिन सुबह, scrounging for gold in the garbage dumps. Scrounging का मतलब होता है ढूंढना, तलाश करना, पता लगाना, जो कि कचरे के ढेर में यानी कि गार्बेज डंप्स के अंदर जिस जगह पर कूड़ा डाला जाता है वहां पर वह प्रतिदिन कुछ ना कुछ ढूंढता रहता है। ऑफ माय नेबरहुड, जो मेरे पड़ोस में ही है। Sahib left his home long ago, Sahib जो है वो अपना घर बहुत पहले छोड़ चुका है, यानी कि साहिब जो है बेसिकली रहने वाला कहाँ का था, तो वो रहने वाला था बांग्लादेश का। अब मुझे फटाफट से कमेंट करके बताओ, कमेंट बॉक्स के अंदर, लाइव चैट में नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ बांग्लादेश में वो कहाँ का रहने वाला था, कौन सी जगह थी जहां से वो आया था, कहाँ कौन सी वो जगह थी जहां के खेतों को बहुत सुंदर कहा गया है चैप्टर में। Set amidst the green fields of Dhaka, जो कि बसा हुआ था सेट का मतलब क्या होता है? बसा होना। एमिडिस्ट का मतलब बीच में। ग्रीन फील्ड्स यानी कि हरे जो धान के या आप कह सकते हो अनाज के जो खेत थे उनके बीच में, किस जगह पर? ढाका में। His home is not even a distant memory. उसका घर जो था कि भाई ढाका कैसा दिखता था, हमारे खेत कैसे थे, हमारा घर वहां कैसा था, इसकी कोई धुंधली से धुंधली या दूर से दूर कोई याद भी उसको अब पता नहीं थी। यानी कि वो इतनी कम उम्र में यहाँ आ गया था कि उसे याद ही नहीं, पता ही नहीं ढाका में उनके घर कैसे थे। ठीक है। देयर वर मैनी स्टॉर्म्स, बहुत सारे तूफान वहां आते थे। That swept away their fields, जो कि उनके खेतों को उड़ाकर या बहाकर ले जाते थे। फील्ड्स का मतलब है यहाँ पे खेतों को, है ना। एंड होम्स, और घरों को। हिज मदर टेल्स हिम, उसकी माँ जो है वो उसे बताती है। दैट्स वाई दे लेफ्ट, इसीलिए वे ढाका को छोड़कर आ गए। Looking for gold in big city, gold यानी कि सोने की तलाश में। अब गाइस यहाँ पे गोल्ड यानी सोना नहीं है, ये गोल्ड जो है ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट वर्ड है। यहाँ पर ये प्रतीक के रूप में इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि आगे चैप्टर में आएगा कि ये जो गार्बेज है, ये जो कचरा है, ये इन लोगों के लिए गोल्ड है, ये इन लोगों के लिए सोने जैसा है। सोने जैसा क्यों है? क्योंकि उसी कचरे में से कुछ सामान जो बेचने लायक होता है उसे वो चुगते हैं, उठाते हैं और बेच देते हैं, जिससे उन्हें थोड़ा बहुत पैसा मिलता है, जिससे वो दो वक्त की अपनी रोटी का काम कर लेते हैं। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर जब कहा गया ना कि लुकिंग फॉर गोल्ड, तो अपने सोचा अच्छा वो सोना ढूंढने आए थे। नहीं, वो सोना ढूंढने नहीं आए थे, वो आजीविका ढूंढने आए थे कि कोई ऐसा साधन मिल जाए जिससे दो वक्त की रोटी हम लोग खा सकें। इन द बिग सिटी, बड़े शहर में, वेयर ही नाउ लिव्स, जहां अब वो रहते हैं। तो कहाँ रहते हैं किसी को पता है क्या? फर्स्ट लेक्चर में बताया था। जगह का नाम अगर किसी को पता हो कहाँ रहते थे तो फटाफट से कमेंट करो। I have nothing else to do. अब जो सवाल पूछा गया था कि तुम ये क्यों करते हो, why do you do this, तो उसका जवाब है I have nothing else to do, मेरे पास करने के लिए और कुछ भी नहीं है। ही मटर्स, यानी कि वह बुदबुदाता है धीमी आवाज में, हाँ और क्या करूँ तो इसके अलावा, ऐसे धीरे से बोल देता है। ठीक है, लुकिंग अवे, दूसरी तरफ देखते हुए आंख नहीं मिलाता है। आई से ग्लिबली, तो फिर मैंने चतुराई पूर्ण तरीके से, यानी कि एक होता है ना छोटे बच्चे को छेड़ने वाले हिसाब से हम बोलते हैं, गो टू स्कूल, स्कूल जाओ, फिर कचरा क्यों चुगते हो, स्कूल जाया करो। Realising immediately how hollow the advice must sound, और बोलते ही तुरंत मुझे ये बात महसूस हो गई कि कितनी खोखली सलाह है ये, यानी कि ये जो सलाह मैं इसे दे रही हूँ ये मेरी सलाह कितनी खोखली है, इसके अंदर कोई ग्राउंड नहीं है।
बिना किसी बात के मैंने एक ऐसी सलाह दे दी जिस सलाह का यहाँ पर कोई काम ही नहीं है, या यहाँ पर यह सलाह देना उचित नहीं है। तो बोलते ही मुझे अचानक समझ में आ गई ये बात। There is no school in my neighbourhood, मेरे घर के पड़ोस में या मेरे घर के आसपास कोई भी स्कूल नहीं है। When they build one I will go, जब वे एक विद्यालय, एक स्कूल का निर्माण कर देंगे मेरे घर के आसपास तो मैं भी स्कूल चला जाऊंगा। मतलब मेरे स्कूल जाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्कूल है ही नहीं, कहाँ जाऊं? अगर वो बना देंगे स्कूल तो मैं चला जाऊंगा, सीधी सी बात है। If I start a school will you come, I ask. तो यहाँ पर हमारी लेखिका फिर उससे पूछती है कि अगर मैं एक स्कूल शुरू करूं तो क्या तुम आओगे पढ़ने के लिए? हाफ जोकिंग, आधा मजाकिया अंदाज में, यानी उसकी तरफ से वो मजाकिया अंदाज में पूछ रही है, लेकिन देखना भी इसका क्या प्रभाव पड़ेगा उस बच्चे पे। यस, हाँ, ही सेज, वह कहता है, स्माइलिंग ब्रॉडली, खुल करके बहुत अच्छे से मुस्कुराते हुए, हंसते हुए कहता है हाँ हाँ जरूर, आप अगर स्कूल शुरू करेंगे तो मैं तो आ जाऊंगा पढ़ने के लिए। यानी कि यहाँ पर बच्चे की भावना ये दिखाई देती है हमें इस बच्चे में कि भाई वो पढ़ना चाहता है लेकिन उसके पास पढ़ने के अवसर नहीं है, अवसर की कमी है, इच्छा शक्ति की कमी नहीं है, इच्छा तो है पढ़ने की लेकिन अवसर नहीं मिल रहा उसे पढ़ने का। A few days later I see him running up to me, कुछ दिनों के बाद मैंने उसे देखा, वो तेजी से दौड़ता हुआ मेरे पास आ रहा था। Is your school ready? और आते ही क्या पूछता है, क्या आपका स्कूल तैयार हो गया है मैडम, आपका स्कूल तैयार हो गया क्या? अगर आपका स्कूल तैयार हो गया तो मैं आ जाता हूँ कल से पढ़ने के लिए। तो यहाँ पर जो उसने मजाकिया अंदाज में एक बात कही थी, इस बच्चे ने यहाँ पर उसे सीरियस ले लिया कि अच्छा ये हमारे लिए स्कूल चालू करने वाली हैं। तो दो चार पाँच दिन का वेट करके भागा भागा आया, अरे मैडम आपका स्कूल तैयार हो गया क्या, हमें तो पढ़ना है, बताइए आप। तो इट टेक्स, अब इस पे क्या जवाब दे रही है वो, उसका तो कोई इरादा था ही नहीं स्कूल खोलने का, उसने तो बस एक उसका मन जानने के लिए सवाल किया था। It takes longer to build a school, बहुत ज्यादा समय लगता है एक स्कूल बनाने में। आई से, मैंने कहा, एम्बेरस्ड, एम्बेरस्ड मतलब शर्मिंदा होते हुए या ग्लानि को महसूस करते हुए, at having made a promise that was not meant, यानी कि ना चाहते हुए भी मैंने एक ऐसा वादा कर दिया था जो मैं करना नहीं चाहती थी। यानी कि उसके इस सवाल से ये वादा हो गया कि भाई आप स्कूल खोल दो हम आ जाएंगे, ये इसका तो खोलने का मन ही नहीं था, ये तो केवल मन जानना चाह रही थी कि भाई पढ़ाई को लेकर के इसका नजरिया क्या है, इसका तो उद्देश्य केवल उतना सा था बेचारी का। लेकिन अब यहाँ पर उसको बहुत ज्यादा शर्मिंदगी महसूस हो रही है क्योंकि उसने ना चाहते हुए भी एक वादा कर दिया था। बट अब यहाँ पर वादे को लेकर के ही एक स्टेटमेंट आएगा कि इस तरह के लोगों के साथ जो वादे किए जाते हैं उनका होता क्या है। But promises like mine abound in every corner of his bleak world, यानी कि मेरे जैसे जो वादे हैं, जैसे वादा मैंने कर दिया ना चाहते हुए भी, वैसे ही वादों से इनका जो फीका संसार है, जो धुंधला संसार है, वो भरा हुआ है। ऐसे लोगों से जो वादे किए जाते हैं, जिस तरह से वादे किए जाते हैं, आप अपने घर के आसपास आराम से देख पाएंगे।
कोई भी घुमक्कड़ व्यक्ति जो मजदूरी करता होगा आपको दिखेगा, उनको बुला लिया जाएगा। दिवाली की सफाई करवानी है, छत की सफाई करवानी है, बैकयार्ड की सफाई करवानी है, गार्डन का काम करवाना है, उनको बुला लेंगे। ये गार्डन का काम करना है सारा, ये पूरी घास जो है इस घास को बराबर काटना है मशीन से, काट दोगे? हाँ मैम साहब काट देंगे। कितने पैसे लोगे? मैम साहब दो सौ रुपये दे देना। दो सौ रुपये? इतने सारे पैसे? एक काम कर, ये काम निपटा ले, कुछ खाने को दे दूंगी, उसके अलावा साहब के कुछ पुराने कपड़े पड़े हैं वो भी दे दूंगी, ये काम निपटा ले पूरा फटाफट से, और सौ रुपये ले लेना, दो सौ रुपये नहीं है। अब ये ऐसे वादे कर दिए गए, क्यों? क्योंकि अपना काम करवाना है। इसलिए कहा गया कि इस तरह के जो वंचित वर्ग के लोग हैं उनसे ऐसे वादे किए ही जाते रहते हैं जिन्हें निभाने का कोई इरादा नहीं होता। इसका एक और उदाहरण देता हूं आपको कि ये जो लोग हैं जो यहाँ रह रहे हैं, मैं जगह का नाम तो नहीं बोलूंगा क्योंकि मैंने आपको कमेंट करने के लिए बोल रखा है, चलो बोल देता हूँ, मुझे लगता है अब तक कमेंट कर दिया होगा, सारे अच्छे बच्चे हैं, सबने कमेंट किया होगा, है ना। तो ये जो लोग हैं जो सीमापुरी में रह रहे हैं, इनके आधार कार्ड बनवा दिए गए, इनके वोटर आईडी कार्ड बनवा दिए गए ताकि ये वोट दे सके। अब वहां पर राजनेता जो हैं वो आते हैं, आकर के इनसे वादा करते हैं, हमें वोट देना, हम आपकी यहाँ की कच्ची बस्तियों को हटा करके पक्के मकान बनवा देंगे, हम आपके लिए रोजगार की व्यवस्था कर देंगे, हम आपके लिए पीने योग्य पानी की व्यवस्था कर देंगे, बिजली की व्यवस्था कर देंगे। ये भी खोखले वादे जो इस तरह के लोगों से किए जाते रहते हैं और इन वादों को निभाने का किसी का कोई इरादा नहीं होता। ठीक है गाइस, तो अब समझ में आया कि यहाँ पे ये वाक्य क्यों कहा गया है कि इस तरह के वादे जो हैं, इस तरह के खोखले वादे जो हैं, उनसे इनका फीका संसार भरा हुआ है। पहली बार ऐसा नहीं हो रहा कि कोई ऐसा वादा इनसे किया गया जिसे निभाने का कोई इरादा ही नहीं था। चलिए आगे देखते हैं इसको। After months of knowing him, जब कई महीने बीत गए और मैं उसे जानती थी कई महीनों से, I ask him his name, मैंने उससे उसका नाम पूछा और उसने नाम क्या बताया? नाम बताया साहिब आलम। साहिब आलम का मतलब क्या होता है? साहिब आलम का मतलब होता है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स। क्या होता है इसका मतलब? लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, यानी कि पूरी कायनात का, पूरे ब्रह्मांड का मालिक, स्वामी जो है वो क्या कहलाता है? उर्दू में उसे कहते हैं साहिब आलम। ही अनाउंसेस, वह बताता है घोषणा करते हुए, यानी कि बहुत कॉन्फिडेंस के साथ वो बोलता है साहिब आलम नाम है मेरा। He does not know what it means, लेकिन वह जानता नहीं है कि उसके नाम का अर्थ क्या है। उसके नाम का अर्थ, if he knew its meaning, अगर उसे उसका मतलब पता होता, lord of the universe, he would have a hard time to believe it. यानी कि अगर उसे पता होता कि उसके नाम का ये अर्थ है तो उसे बहुत मुश्किल होती, बहुत समय लगता उसे इस दुख से उभरने में, इस बात पे विश्वास करने में कि भाई मेरा नाम साहिब आलम है और उसका मतलब ये होता है।
क्यों? क्योंकि उसकी स्थिति देखिए आप, वो रहता है कच्चे घर के अंदर, कचरा बीनने का काम करता है और नाम क्या है? ब्रह्मांड का स्वामी। तो वही बात हो गई, आंखों का अंधा नाम। हम्म, unaware of what his name represents, वो अनजान था कि उसका नाम जो है वो किस चीज को दर्शाता है या उसका अर्थ क्या है। ही रोम्स द स्ट्रीट, वह सड़कों पर घूमता रहता है, भटकता रहता है, विथ हिज फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ। An army of barefoot boys, नंगे पैर चलने वाले लड़कों की एक आर्मी, एक छोटी सी फौज जो ऐसे लड़कों की है जो नंगे पैर चलते हैं। Who appear like the morning birds, जो सुबह के पक्षियों की तरह दिखाई देते हैं। पक्षियों का क्या मामला होता है कि सुबह जब कम धूप होती है तो वो निकलते हैं, अपने खाने पीने की व्यवस्था करते हैं। दोपहर में धूप ज्यादा होती है तो वो अपने पेड़ पर बैठ जाते हैं, वहां पर आराम करते हैं, विश्राम करते हैं, धूप में उड़ते नहीं है ज्यादा। एंड डिसअपेयर एट नून, और दोपहर में गायब हो जाते हैं। ओवर द मंथ्स, कई महीनों में, I have come to recognise each of them, यानी कि कई महीनों तक बार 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 उनसे मिलने से मैं उन सभी में से सभी को पहचानने लग गई थी। मुझे पता चलने लग गया था कि इसका नाम क्या है, ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है, मैं सबको पहचानती थी, है ना। पहली दूसरी बार में तो ऐसा लगता है सब एक जैसे लग रहे हैं, पता नहीं चल रहा कौन क्या है, लेकिन जब बार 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 मिली मैं उनसे तो मैं सबको पहचानने लगी। Why aren't you wearing chappals, I ask one. तो मैंने उनमें से किसी एक से पूछा कि भाई तुम चप्पल क्यों नहीं पहन रखी है भाई तुमने, हैं, नंगे पैर काहे घूम रहे हो बे, चप्पल काहे नहीं पहने हो, ऐसा करके पूछा उसने। तो बच्चा क्या जवाब देता है, my mother did not bring them down from the shelf. अब शेल्फ हम लोग ताक को कह देते हैं, आला कह देते हैं, टंड कह देते हैं, है ना, कई सारे शब्दों से हम कह सकते हैं शेल्फ को। मेरी माँ जो है उन्हें नीचे नहीं उतारती है, ब्रिंग का मतलब लाना, वो टांड से उतार के या आले से उतार के नीचे नहीं लाती है, ताक से उतार के। ही आंसर सिंपली, वह सिंपल सा जवाब देता है कि एक ही जोड़ी होगी, और उसकी माँ जो है उसको ऊपर रखती है कि भाई रोज रोज पहनेगा तो घिस जाएगी, खराब हो जाएगी, तो कभी कहीं आना जाना हुआ, अगर ऐसी कोई मुसीबत का समय हुआ तो कम से कम उस समय वो चप्पलें काम आएंगी। Even if she did he will throw them off, added another. तो एक दूसरा लड़का जो है वो उसकी बात में अपनी बात को आगे जोड़ देता है। तो पहला बच्चा कहता है कि मेरी माँ तो शेल्फ से नीचे ही नहीं उतारती, तो दूसरा बच्चा तुरंत कहता है कि अगर मेरी माँ उतार भी दे तो मैं उन्हें उठा के बाहर फेंक दूंगा। <laughs> क्यों फेंक दूंगा? Who is wearing shoes that do not match, क्योंकि उसने ऐसे जूते पहन रखे हैं जो मैच नहीं कर रहे, यानी कि एक पैर में दूसरा जूता, एक पैर में दूसरा जूता, यानी कि दो जूते की जोड़ी है, उसमें से एक लेफ्ट वाला पैर खराब हो गया, एक का राइट वाला पैर खराब हो गया, तो दोनों को जोड़ करके एक लेफ्ट और एक राइट बन गया, लेकिन दोनों जूते कलर में, शेप में, साइज में अलग-अलग हैं। तो ऐसे जूते उसने पहन रखे थे। तो वह कहता है कि अगर मेरी माँ अगर उन चप्पलों को या जूतों को उतारे भी सही शेल्फ से, तो मैं तो उन्हें फेंक दूंगा, मैं तो पहनना ही नहीं चाहूंगा। When I comment on it, जब मैंने इस पर टिप्पणी की, ही शफल्स, यानी वह इधर उधर अपने पैरों को रगड़ना या घसीटना शुरू कर देता है, हिज फीट, एंड सेज, और कहता है, नथिंग, कुछ नहीं, आई वांट शूज, मुझे जूते चाहिए, एक जूते की जोड़ी चाहिए। सेज अ थर्ड बॉय, तीसरा बच्चा कहता है, who has never owned a pair of all his life, यानी कि ऐसा बच्चा जिसने अपने जीवन में कभी जूतों की एक जोड़ी भी नहीं देखी हो। देखने का मतलब उसके पास कभी नहीं रही हो, है ना, कि भाई मेरे पास आज तक कभी जूते चप्पल रहे नहीं तो मुझे तो एक जोड़ी जूते की चाहिए। ट्रैवलिंग अक्रॉस द कंट्री, मैं पूरे देश भर में घूमी हूं। I have seen children walking barefoot, और मैंने बच्चों को देखा है नंगे पैर चलते हुए। इन सिटीज, शहरों में, ऑन विलेज रोड्स, गांव की सड़कों पर। आप सब लोगों ने कमेंट किया भी था फर्स्ट जो हमारा लेक्चर था उस पर कि हाँ सर हम भी, मैंने देखा, मैं एक भी कमेंट ऐसा नहीं मिला जो गांव से या रूरल एरिया से आया हो बच्चा और उसने ये कहा हो कि नहीं सर हम तो गांव में बच्चे थे और हम खेलते थे, चप्पल जूते पहन के ही खेलते थे। <laughs> सबका यही कमेंट है। मतलब मुझे लग रहा था कि मेरी ही हालत खराब है। जान के मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैं आप जैसा ही हूँ, आप मेरे जैसे ही हैं, कि भाई जूते तो हैं लेकिन वो बाधा है <laughs> खेलने में, अच्छा नहीं लगता चप्पल जूते पहन के खेलना गाँव में, तो नंगे पैर खेलना ही अच्छा लगता है, उसी में मजा आता है। इन सिटी, शहरों में और गांव की सड़कों पर। It is not lack of money but a tradition to stay barefoot. ये इस बारे में नहीं है कि लोगों के पास पैसा नहीं है, बल्कि ये एक परंपरा है बच्चों का कि नंगे पैर ही वो रहते हैं। इज वन एक्सप्लेनेशन, ये भी एक व्याख्या हो सकती है। I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. तो यहाँ पे हमारी जो लेखिका है वो क्या कहती है कि मैं विचार करती हूँ, मैं सोचती हूँ कि हो सकता है भाई ये एक्सप्लेनेशन सच भी हो, लेकिन यदि ये भी तो हो सकता है कि ये केवल और केवल एक बहाना है ताकि अपनी निरंतर चली आ रही गरीबी की जो दशा है उसे एक्सप्लेन करना ना पड़े और उस बहाने के पीछे वो व्यक्ति छुप सके कि भैया हमारे यहाँ तो परंपरा है नंगे पैर रहने की। और वास्तविकता में ये बात कहकर वो क्या कर रहा है, अपनी लगातार या निरंतर या सतत आ रही गरीबी की जो स्थिति है उसे छुपाने का प्रयास कर रहा है, उसे कॉन्सील कर रहा है। क्योंकि कैसे कहे कि इतनी गरीबी में जीवन जी रहा हूं कि भैया एक जोड़ी चप्पल खरीदने के पैसे भी नहीं है, इतनी ज्यादा गरीबी है। तो उस कहते हैं ना, उस अपमान से या उस दुख से बचने के लिए वह उस बात को कैसे कह रहा है कि नहीं नहीं साहब हमारे यहाँ तो ट्रेडिशन है। तो ये दूसरे पक्ष को, दूसरे पहलू को विचार करने का, सोचने का कोशिश कर रही है यहाँ पे कि भाई कैसे हो सकता है, क्या जो बोल रहे हैं वही सत्य है या कुछ और भी सत्य हो सकता है। I remember a story of a man From Udipi once told me. तो अब देखो उदीपी का एक व्यक्ति है, बहुत सारे बच्चे जो हैं, मैंने कमेंट पढ़े, एक दो बच्चे जो हैं अब इस स्टोरी में कंफ्यूज हो रहे हैं। कंफ्यूजन क्या हो रहा है मैं एक बार क्लियर कर देता हूं आप लोगों को। वो किसी स्टोरी को सुना नहीं रही, वो ये बता रही है कि मुझे किसी आदमी ने एक कहानी सुनाई थी, मुझे किसी आदमी ने कोई कहानी सुनाई थी या मुझे किसी आदमी ने कोई बात बताई थी। अब जो बात यहां लेखिका को बताई गई है वो आपको बताने का प्रयास कर रही है कि उसने मुझे ऐसा ऐसा कहा था, ठीक है। तो उसी नजरिए से हम इसे देखेंगे। एक आदमी जो उदीपी से था उसने मुझे एक बार एक कहानी सुनाई थी। एज अ यंग बॉय, एक छोटे लड़के के तौर पर, he would go to school, वह स्कूल जाता था। पास्ट एन ओल्ड टेम्पल, एक ओल्ड टेम्पल के नजदीक से होता हुआ, where his father was a priest, जहां उसके पिता एक पुजारी थे, उस मंदिर की सेवा पूजा का काम करते थे। ही वुड स्टॉप ब्रीफली, वो थोड़े से एक मिनट के लिए वहां रुकता था, एट द टेम्पल, उस मंदिर पे, pray for a pair of shoes, और वहां रुक करके एक जूते की जोड़ी के लिए प्रार्थना करता था। जैसे भाई जा रहा है स्कूल, मंदिर आ गया, रुका, हे भगवती मैया एक जोड़ी जूते दिला दो, नंगे पैर जाना पड़ता है रोज, ठीक है। तो इस तरीके से थर्टी इयर्स लेटर, तीस सालों के बाद, आई विजिटेड, अब यहां पर आ गया आई, यानी कि ये खुद कह रही है कि भाई मैं वहां गई। यहां तक की तो स्टोरी हो गई एक लाइन की कि भाई ऐसा ऐसा बताया था कि एक बच्चा था, स्कूल जाता था, रुक के माता रानी से प्रार्थना करता था कि एक जोड़ी जूते की दिला दो। तीस साल के बाद मैंने उस गांव को विजिट किया, his town and the temple, और उस मंदिर को, which was now drowned in an air of desolation. वो मंदिर या वो टाउन जो है अब पूरा तरीके से उजड़ा हुआ था, वहां पर ज्यादा लोग नहीं रहते थे, सुनसान रहता था, है ना। एयर का मतलब होता है माहौल या एटमोस्फियर। तो आप जहां देखेंगे ऐसे गांव जहां लोग जो हैं वो माइग्रेट कर चुके हैं, माइग्रेट कर चुके हैं, इसका मतलब क्या है कि वो वहां से गांव छोड़ करके शहर में जाके बस चुके हैं ज्यादातर लोग, और वहां पर कुछ एक परिवार ही अब गांव में बचे हैं। तो ऐसे गांव की जब आप दशा देखोगे, जीर्णहीन से टूटे फूटे से मकान आपको दिखाई देंगे, और आसपास सुबह के समय भी आपको कोई आदमी नजर नहीं आएगा, शाम के समय भी कोई दो चार लोग दिखेंगे, ज्यादा लोग दिखाई नहीं देंगे। उस भाव को यहाँ पर दर्शाने का प्रयास कर रही है लेखिका। इन द बैकयार्ड, और उस मंदिर के पीछे, where lived the new priest, जहां अब नया पुजारी रहता था। There were red and white plastic chairs, यानी कि थोड़े से उसके पास पैसे हैं क्योंकि वहां पर लाल और सफेद रंग की प्लास्टिक की कुर्सियां रखी है। A young boy dressed in a grey uniform, और एक जवान सा लड़का, एक छोटा सा लड़का जिसने एक ग्रे कलर की यूनिफॉर्म पहन रखी है। यूनिफॉर्म को हिंदी में कहते हैं गणवेश। तो अब पता है क्या हो रहा है कि ना तो तुम्हें अंग्रेजी ढंग से आ रही है, ना तुम्हें हिंदी ढंग से आ रही है, दोनों थोड़ी थोड़ी आती है। बहुत सारे बच्चों को तो पता भी नहीं होगा कि यूनिफॉर्म को गणवेश कहते हैं, है ना। तो गणवेश उसने पहन रखा था, मुझे बोलने में बड़ा मजा आ रहा है। सॉक्स एंड शूज उसने पहन रखे थे, जूते मोजे उसने पहन रखे थे। अराइव्ड पेंटिंग, पेंटिंग का मतलब होता है हाफता हुआ सा, हाफता हुआ यानी कि सांस जोर जोर से चल रही है, ऐसा आता है। Through his bag on a folding bed, एक माचा मचिया, मचान, है, और भी बहुत सारे वर्ड्स बताए थे मुझे, पलंग, बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था, याद है मुझे, है ना। तो बहुत सारे वर्ड से आप कह सकते हो फोल्डिंग बेड जो है उस पर अपने स्कूल के बैग को फेंकता है, लुकिंग एट द बॉय, और जब अब लेखिका जब उस लड़के की तरफ देख रही है, आई रिमेंबर्ड, मुझे याद आया, the prayer another boy had made, वह प्रार्थना जो उस कहानी में था, वह लड़का जो है वो प्रार्थना करता था, मेड टू द गॉडेस, देवी से, when he had finally got a pair of shoes, और जब अंत में उस लड़के को वो जूते मिल गए तो वह लड़का क्या कल्पना करता है, let me never lose them, यानी कि मैं इस जूते की जोड़ी को दोबारा नहीं खोना चाहता, मैं इस जूते की जोड़ी को ध्यान से रखना चाहता हूं। जूतों की दो स्थितियां हमने देखी अभी तो, ठीक है, और जूतों को लेकर के हमने कहानी भी सुन ली पूरी की पूरी, एक और नया प्रोस्पेक्टिव और जोड़ लिया हम लोगों ने। और जूतों की दशा जो है ना वो बड़ी खराब है, खास करके विद्यार्थियों के लिए, है ना। मेरे, अ, कई बार मेरी बचपन में इस चीज़ को लेकर डांट पड़ी है कि घर पहुंचे स्कूल से तो एक तो वैसे ही धूप में चलते हुए आते हैं दूर से, अगर पैदल पैदल आ रहे हैं स्कूल से तो दुखी हुए वैसे, परेशान हुए वैसे तो आते हैं। उसके बाद जूते खोलना और जूते फेंकना, ये हर विद्यार्थी की चारित्रिक विशेषता है। <laughs> वो घर आएगा, यूं जूता खोला ये फेंका, यूं जूता खोला ये फेंका, एक हाथ से पकड़ के यूं मोजा खींचा और ये इधर फेंका, मोजा इधर फेंका, ये नहीं करना चाहिए। <laughs> सच बता, मैंने, आई एम सॉरी, मैंने किया है बचपन में, लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगा, आप लोग जो भी स्कूल में पढ़ रहे हैं, कोई भी वह व्यक्ति जो अपने स्कूल का कोई भी सामान हो, चाहे बैग हो, कॉपी किताब हो, चाहे आपकी यूनिफॉर्म हो, चाहे आपके शूज़ शॉक्स हो, चाहे आपके पेन पेंसिल ज्योमेट्री हो, कोई भी ऐसा विद्यार्थी जो इन चीज़ों को व्यवस्थित नहीं रखता, वह अपने जीवन में डिसिप्लिन नहीं हो सकता और उसे विद्या अर्जन करने में हमेशा समस्या होगी ही होगी। हमेशा उसे लगेगा मैं पिछड़ा हुआ हूं और वह पिछड़ा हुआ ही रहेगा। पता है क्यों? इससे एक बहुत मेरे को किसी ने सिखाई थी ये बात, बोले कि आप अपने काम को जितना सीरियसली लोगे, जितना गंभीरता से लोगे, और काम में भी कौन सा, आपके काम का वो हिस्सा जो सबसे कम महत्वपूर्ण है, अगर उसे भी आप सीरियसली लेते हो तो आप उस क्षेत्र में तरक्की जरूर करोगे। तो जो विद्यार्थी, अब अपन पढ़ने जाते हैं, आप लोग यहाँ पढ़ रहे हो मुझसे, तो जूते मोजों का क्या ही महत्व है पढ़ने में, लेकिन नहीं, जो विद्यार्थी अपने जूते मोजे, अपनी यूनिफॉर्म, हर चीज व्यवस्थित तरीके से रखता है, इसका मतलब वो बहुत ही सिंसियर स्टूडेंट है। उसे पता है कि मेरी पढ़ाई का क्या महत्व है और पढ़ाई में काम आने वाली हर चीज का क्या महत्व है, और वह कैसे अपने जीवन में पढ़ाई को या उससे संबंधित चीजों को व्यवस्थित रखता है, वह जरूर सफल होता है। इसमें कोई डाउट नहीं, इसमें कोई शक नहीं, ठीक है। तो ये एक छोटी सी हमारी पर्सनल बात है चैप्टर के बीच में। आगे बढ़ते हैं। The goddess had granted his prayer, और देवी जो है उन्होंने उसकी प्रार्थना स्वीकार कर ली है, वह अब कभी उन जूतों को खोना नहीं चाहता।
Young boys like the son of the priest, छोटे छोटे बच्चे जो हैं, जैसे कि पुजारी जी का जो बेटा है, नाउ वोर शूज, अब जूते पहनते हैं। But many other like the rag pickers, लेकिन और भी बहुत सारे लोग हैं जो रैग पिकर्स हैं, कूड़ा करकट चुनने का काम करते हैं। मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था, कूड़ा चुनने का मतलब ये नहीं है कि जितना भी कचरा पड़ा है उठाया थैले में डाल लिया, नहीं। कूड़ा बीनना या कूड़ा चुगना जो है वो भी अपने आप में एक आर्ट है, अपने आप में एक कला है, हर कोई नहीं कर सकता, जिसको आती है उसी को आती है। केवल उसमें से वह उपयोगी वस्तुएँ निकालना जिन्हें बेचा जा सके, जिन्हें पुनरुपयोग किया जा सके, ठीक है। In my neighbourhood remain shoeless, लेकिन कई रैग पिकर्स हैं, कई कूड़ा बीनने वाले हैं मेरे पड़ोस में जो कि अभी भी शूलेस हैं, यानी कि उनके पास जूते नहीं हैं। My acquaintance with the barefoot rag pickers leads me to Seemapuri. अब हमें यहाँ पर ध्यान से, अब बहुत जरूरी है कि हम एक्ट्रेस, हमारी जो ऑथर है वो जा रही है अब सीमापुरी, खुद जा रही है अपनी आँखों से देखने के लिए, वहाँ लोगों से बात भी करेगी। हमारे लिए बहुत ज़रूरी है हम उसके साथ चलें, उसके पीछे खड़े रहें और देखें कि वो क्या बात कर रही है, और सामने वाला जब जवाब दे रहा है तो ना केवल उसका जवाब सुने, उसके चेहरे पर उस भाव को भी देखें, क्योंकि कई बार शब्दों से ज़्यादा चेहरा और आँखें बोलती हैं, इसलिए उसके चेहरे को भी देखना, कोशिश करना, दिखेगा, है ना। कोशिश करोगे ना मेरे साथ, हो सकता है आज आज अपन असफल हो, अगली बार अगला चैप्टर जो पढ़े उसमें सफल हो जाए, लेकिन ये करना जरूर, इसमें मजा बड़ा आता है। लिटरेचर पढ़ने की यही एक ब्यूटी है, सुंदरता है। My acquaintance with the barefoot rag pickers, नंगे पैर रहने वाले इन रैग पिकर्स के साथ जो मेरा एक्वेंटेंस था, मेरा साथ था, मेरा परिचय था, लीड्स मी, वो मुझे ले गया टू सीमापुरी, सीमापुरी में, a place on the periphery of Delhi yet miles away from it. बहुत शानदार चीज। ये दिल्ली, ये दिल्ली का बाहरी क्षेत्र, यहाँ पर बसी हुई है सीमापुरी। अगर वैसे देखा जाए तो डिस्टेंस बहुत कम है सीमापुरी का और दिल्ली का डिस्टेंस वैसे देखा जाए तो बहुत कम है, लेकिन अगर सिग्निफिकेंट रूप से देखा जाए तो मीलों दूर है, क्योंकि दिल्ली में है बड़ी-बड़ी इमारतें, बढ़िया खाने पीने पहनने के साधन, लोगों की तेज चलती हुई जिंदगी, पैसा ही पैसा, <laughs> ये सारी चीज़ें दिल्ली में है। लेकिन सीमापुरी में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो सीमापुरी है तो दिल्ली के पास ही, लेकिन अगर डेवलपमेंट के हिसाब से देखोगे तो दिल्ली से कोसों दूर है। मेटाफरिकली यानी कि लाक्षणिक रूप से, those who live there are squatters, वो लोग जो वहाँ रहते हैं वो गैर कानूनी रूप से बसने वाले लोग हैं। Who came from Bangladesh back in 1971, जो 1971 में 1971 में बांग्लादेश से आए थे। Sahib's family is among them, Sahib का जो परिवार है वह उनमें से एक है। Seemapuri was then a wilderness, यानी कि जब 1971 में ये लोग आकर बसे थे तब ये बिल्कुल बीहड़ था, बीहड़ था मतलब बिल्कुल सुनसान पड़ा बंजर इलाका था।
It still is, ये अभी भी है, but it is no longer empty, लेकिन अब ये खाली नहीं है। यानी पहले बीहड़ था, बिल्कुल एकदम बेकार सा पड़ा हुआ था, उजड़ा सा जमीन थी, लेकिन अभी भी ये है, जमीन तो ऐसी ही है, एटमॉस्फेयर भी वैसा ही है, लेकिन खाली नहीं है। अब यहाँ लोग रहते हैं, बस चुके हैं। इट स्ट्रक्चर्स ऑफ मड, यहाँ पर मिट्टी के स्ट्रक्चर्स। अब यहाँ पर स्ट्रक्चर्स किसको कहा गया है, तो यहाँ जो झोपड़ियां बनी हुई है ना, इन झोपड़ियों को, इस झोपड़ी को कहा गया है कि भाई स्ट्रक्चर ऑफ मड है, with roofs of tin and tarpaulin. Tin की या टारपोलिन यानी तिरपाल की छतें लगी हुई है। टिन की कैसी होती है, अ, लोहे की शीट होती है, आपने देखा होगा शायद, इस तरह की लोहे की शीट होती है, है ना, उससे छतें बनी हुई है। डिवॉइड ऑफ सीवेज, यानी कि किसी भी तरह की सीवेज यानी नालियां नहीं है, ड्रेनेज यानी जल निकास की व्यवस्था नहीं है, और रनिंग वाटर, ना ही पानी, बहते हुए पानी के निकास की व्यवस्था। लिव टेन थाउजेंड रैग पिकर्स, और इस एरिया में, इस परिस्थिति में, ऐसे घरों में दस हजार रैग पिकर्स रहते हैं। They have lived here for more than thirty years, वो यहाँ तीस सालों से ज्यादा समय हो गया यहाँ रह रहे हैं। विदाउट एन आइडेंटिटी, बिना किसी पहचान के, विदाउट परमिट्स, बिना अनुमति पत्र के, यानी उन्हें वहां रहने की अनुमति नहीं है, है ना। बट विथ राशन कार्ड्स, लेकिन उनके राशन कार्ड बने हुए हैं, that get their names on voters list, जिसकी वजह से उनका नाम वोटर्स लिस्ट पे आ जाता है, मतदाताओं की सूची में आ जाता है। And enable them to buy grain, जिससे कि वो इनेबल हो जाते हैं, इस लायक हो जाते हैं, इस योग्य हो जाते हैं कि वो अनाज खरीद सकते हैं। Food is more important for survival than an identity. अब ये सेंटेंस बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब सेंटेंस है। यहां पर क्या कहा गया, किसी से पूछा, मैं इमेजिन कर रहा हूं, सच में पूछा नहीं गया <laughs> कल्पना कर रहा हूं, किसी से पूछा कि भाई पहचान ज्यादा जरूरी है कि खाना ज्यादा जरूरी है, तो उसका जवाब है food is more important for survival. जीवित रहने के लिए, अपने इस शरीर को चलाने के लिए खाना ज्यादा महत्वपूर्ण है किसी पहचान के स्थान पे। मुझे पहचान कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि ढाका में जब मैं रह रहा था मैं तब भी वहां खाना नहीं खा पा रहा था, यहां आकर मैं रह रहा हूं तो मुझे कम से कम दो वक्त की रोटी तो मिल रही है, कैसे भी मिले दो वक्त की रोटी तो मिल रही है कम से कम। वहां तो मेरी वह आवश्यकता भी पूरी नहीं हो पा रही थी, तो मेरे लिए मेरी पहचान उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, मेरे लिए मेरी दो वक्त की रोटी ज्यादा महत्वपूर्ण है। If at the end of the day we can feed our families, यदि दिन के समाप्त होने पर हम अपने परिवार को खाना खिला सकते हैं, and go to bed without an aching stomach, और हम गो टू बेड का मतलब होता है सोने जा सकते हैं या सो सकते हैं बिना दुखते हुए स्टमक के। स्टमक किसे कहा जाता है? पेट को। जब भूख के मारे पेट में दर्द होने लग जाता है ना, उस स्थिति के लिए कहा जा रहा है। आप महसूस करके देखो, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आपको ये बात कह रहा हो अपने मुंह से, सामने खड़ा होकर के कल्पना करके देखो आप, बोले कि भाई अच्छी बात यह है कि हम रात को पेट भर खाना खा के सो जाते हैं, रात को दुखता हुआ पेट लेकर के, कि ज़्यादा खाने की वजह से दुखता हुआ नहीं, भूखे रहने की वजह से दुखता हुआ पेट लेके हमें सोने नहीं जाना पड़ता। We would rather live here than in the fields that gave us no grain. हम यहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे बजाय उन खेतों के जो हमें कोई ग्रेन नहीं देता, कोई भी धान नहीं देता, कोई भी अनाज नहीं देता। ऐसी जगह पर रहने से अच्छा है कि हम यहाँ रह लें। से अ ग्रुप ऑफ विमेन, औरतों का एक समूह ये बात कहता है, इन टैटर्ड साड़ीज, जो उधड़े हुए, फटी हुई या सिली हुई जो साड़ियां हैं, खराब हो गई हैं, गली हुई साड़ियां पहनी हुई उन्होंने, ऐसी महिलाओं का एक समूह कहता है, when I ask them why they left their beautiful land of green fields, मैंने जब उन महिलाओं से पूछा कि उन्होंने क्यों अपने सुंदर और हरियाली भरे हरे भरे खेतों को छोड़ दिया था, एंड रिवर्स और अपनी नदियों को। Whenever they find food, wherever they find food, जहां कहीं भी उन्हें खाना मिलता है, दे पिच देयर टेंट्स, वो अपने टेंट वहीं गाड़ देते हैं। दैट बिकम ट्रांजिस्ट होम, जो उनके लिए एक अस्थायी घर का काम करते हैं। अब इसमें आप देखेंगे कि कई लोग जो मेहनत मजदूरी का काम करते हैं और मेहनत मजदूरी का काम करने के लिए अपना घर, अपना राज्य, अपना क्षेत्र छोड़ चुके हैं, वो जाकर के कंस्ट्रक्शन करने वाले जो हैं, यानी कि जहां पर मकान या बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें बनाने का काम होता है, वहां जाकर काम मांग लेते हैं कि भाई हम मजदूरी का काम कर लेंगे, हमें मजदूरी का काम दे दो। सुबह से शाम तक वहीं काम करते हैं, दो चार पांच बर्तन रखते हैं, दो चार पांच कपड़े रखते हैं, एक टेंट का सामान रखते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं रखते अपने पास। वहां से पैसा लिया, बाजार गए, सामान खरीद के लाए, परिवार के साथ खाया, उसी टेंट में सो गए, अगले दिन सुबह उठ करके उसी साइट पे काम कर लिया, साइट के पास में ही बस जाते हैं। तो उस तरह की स्थिति यहाँ पर बताई जा रही है। आप देखना कई बार जहां बड़ा कंस्ट्रक्शन होगा वहां पे आपको टेंट लगे हुए दिख जाएंगे, और वो टेंट इसी तरह के लोगों के जो मजदूरी का काम करते हैं उनके होते हैं, जो ट्रांजिस्ट होम बनते हैं उनके काम करने के समय में। Children grow up in them, बच्चे उनमें पलते हैं, बढ़ते हैं, बिकमिंग पार्टनर्स इन सर्वाइवल, और जीवन यापन करने में एक दूसरे के साथी बन जाते हैं। And survival in Seemapuri means rag picking, और अगर आपको जीवन यापन करना है, आप जीवित रहना चाहते हो सीमापुरी में, तो उसका एकमात्र साधन क्या है? रैग पिकिंग, कचरा बीनना। थ्रू द ईयर्स, इतने सालों में, it has acquired the proportions of a fine art, इतने सारे सालों से ये काम करते करते उन्होंने एक बहुत ही अच्छा रूप प्राप्त कर लिया इस फाइन आर्ट का, यानी वो फटाफट कचरा चुग लेते हैं। Garbage to them is gold, उनके लिए गार्बेज क्या है? गोल्ड है।
आपको ध्यान हो तो वेरी फर्स्ट पेज पे मैंने गोल्ड को मार्क किया था कि हम यहाँ पर सोने की तलाश में आए हैं, और यहाँ पर क्या कह रहा है, garbage is them is gold, यानी गार्बेज उन लोगों के लिए क्या है, गोल्ड है। It is their daily bread, a roof over their heads, एक ये उनके रोज की रोटी का मामला है, उनके सर पर जो छत है उसका विषय है। Even if it is a leaking roof, घर सर पे छत तो है, भले ही टपकती भी हो, बरसात आती है तो उसमें से पानी टपकता है, लेकिन कम से कम छत है तो सही। छत ना होने से छत होना फिर भी बेहतर है, चाहे वो छत टपकती भी हो, है ना। मारवाड़ी में, राजस्थानी में एक कहावत है कि न मामा हूँ काणो मामो चौको। <laughs> भाई मामा है ही नहीं, इससे बढ़िया कोई काना मामा भी हो तो ठीक है भाई, कम से कम है तो सही मामा, <laughs> वो वाली बात हो जाती है। But for a child it is even more, लेकिन एक बच्चे के लिए ये उससे भी ज़्यादा है। अब यहाँ गार्बेज की बात की जा रही है। अब देखो गार्बेज जो है, ये कचरा जो है, अलग-अलग लोगों के लिए इसका अलग-अलग महत्व है। माता-पिता के लिए मोड ऑफ सर्वाइवल है, बच्चों के लिए तो खेल है, एक आश्चर्य से भरा हुआ पिटारा है, कभी भी कुछ भी निकल के आ जाएगा इसमें से, है ना। तो I sometimes find a rupee, even a ten rupee note, Sahib से। साहिब कहता है मुझे कई बार एक रुपया मिल जाता है और कई बार दस रुपए का नोट भी मिल जाता है। हिज आईज लाइटनिंग अप, और कहते हुए उसकी आँखें चमक उठती है। When you can find a silver coin in a heap of garbage, जब आपको एक चांदी का सिक्का मिल जाता है कचरे के ढेर में, you don't stop scrounging for there is hope of finding more. तो आप ढूंढना बंद नहीं कर सकते, आप ढूंढते हुए अपने आप को रोक नहीं सकते, क्योंकि हमेशा एक उम्मीद बनी रहती है कि और भी ज्यादा मिलेगा। It seems that for children garbage has a meaning different from what is means to their parents. ऐसा लगता है कि बच्चों के लिए कचरे का कुछ अलग ही महत्व है, कुछ अलग ही अर्थ है, वो अर्थ जो उनके माता-पिता का है। तो माता-पिता के लिए तो अलग अर्थ है कचरे का, बच्चों के लिए कचरे का अलग अर्थ है। For the children it is wrapped in wonder. बच्चों के लिए एक ऐसी ढकी हुई या लिपटी हुई चीज है जिसमें बहुत सारे आश्चर्य हैं। For the elders it is a mean of survival. और एल्डर्स के लिए, बड़ों के लिए ये केवल और केवल एक माध्यम है अपनी आजीविका को चलाने का, अपने आप को जीवित रखने का। वन विंटर मॉर्निंग, एक बार सर्दियों की सुबह में, I see Sahib standing by the fenced gate of the neighbourhood club. मैंने देखा कि साहिब जो है खड़ा है, फेंस यानी कि जिस पर बाड़ लगाई गई हो, जिसे चारों तरफ से बंद किया गया हो, ऐसा हमारे पड़ोस में ही एक क्लब है, उसके गेट पर खड़े हुए मैंने उसे देखा। Watching two young man dressed in white, और वो देख रहा था कि दो जवान लड़के जो हैं जिन्होंने सफेद रंग के कपड़े पहन रखे हैं, प्लेइंग टेनिस, और टेनिस खेल रहे हैं। टेनिस मतलब कौन सी वाली टेनिस? लॉन टेनिस, है ना, इसको लॉन टेनिस भी कहते हैं। तो लॉन टेनिस खेल रहे थे। I like the game, ही हम्स, वह धीमी आवाज में गुनगुनाते हुए कहता है मुझे खेल बहुत पसंद है। कंटेंट टू वॉच इट, और वह बहुत ही संतुष्ट महसूस कर रहा है, यानी कि उसको उस गेम को देख के उसको संतोष है। वो बहुत संतुष्ट होते हुए कहता है कि मुझे ये देखना अच्छा लगता है। Watch it standing behind the fence, वो फेंस के पीछे से खड़ा होकर उसे देख रहा है। I go inside when no one is around, मैं अंदर चला जाता हूँ जब कोई अंदर नहीं होता। ही एडमिट्स, वह स्वीकार करता है। The gate keeper lets me use the swing, यानी कि गेट कीपर जो है वह मुझे अंदर लगा हुआ जो झूला है, इसको स्विंग कहते हैं। ये देखो बच्ची बैठी है ना, ये किस पे बैठी है? स्विंग पर, झूले पर। तो अंदर जो लगा हुआ झूला है, गेट कीपर कई बार मुझे अंदर जाने देता है, मैं अंदर चला जाता हूँ, थोड़ी देर झूले पे खेल लेता हूँ, वापस आ जाता हूँ। तो वह उस बात को एडमिट करता है, स्वीकार करता है। Saheb too is wearing tennis shoes, Saheb जो है उसने भी टेनिस शूज पहन रखे हैं। That look strange over his discoloured shirt and shorts, यानी कि बहुत ही स्ट्रेंज लग रहे हैं जो जूते उसने पहन रखे हैं ना व्हाइट कलर के, वो बहुत ही अजीब लग रहे हैं क्योंकि उसके डिस्कलर्ड यानी फीके पड़े हुए, जिनका रंग उड़ गया है, ऐसी शर्ट और शॉर्ट पे उसने ऐसे जूते पहन रखे। Someone gave them to me, किसी ने मुझे दिए थे। He says in the manner of an explanation, वह उसकी व्याख्या करते, करने वाले वे में, विवरण देने वाले अंदाज में कहता है कि भैया मैंने चुराए नहीं है, मैंने उठाए नहीं है किसी के, ये मुझे किसी ने दिए थे। The fact that they are discarded, तथ्य यह था कि किसी ने उन जूतों को छोड़ दिया था, त्याग दिया था, फेंक दिया था कि भाई अब मेरे काम के नहीं रहे। Shoes of some rich boy, किसी अमीर बच्चे के ये जूते थे। हु परहैप्स, जो शायद रिफ्यूज टू वियर देम, जिसने शायद मना कर दिया था कि अब वह उन जूतों को नहीं पहनेगा। Because of a hole in one of them, क्योंकि उनमें से एक जूते के नीचे छेद हो गया था। Dress, uh, does not bother him, जिससे वो परेशान नहीं हो रहा। हम में से बहुत सारे, आप में से बहुत सारे बच्चे होंगे, हम में से बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने महसूस किया होगा जूता जो है फट गया, नीचे होल हो गया तो भी चल रहे हैं। <laughs> उसमें एक जो फीलिंग है बड़ी अमेजिंग रहती है। जब कभी कंकड़ जाता है जूते में <laughs> बड़ा मजा आता है। वो कंकड़ ऐसा गोल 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 घूमता है, जैसे जैसे आप चलोगे वैसे वैसे चुभेगा। एक तो इसका बड़ा मजा आता है, और एक दूसरा आप लोगों ने शायद देखा होगा कि आपके शायद हुआ भी होगा, शायद मुझे नहीं पता, मेरे साथ तो हुआ है, जूता आगे से ऐसे खुल जाता है <laughs> जैसे कि, अ, मगरमच्छ का मुंह होता है ना वैसे। और फिर उस जूते को क्लास में बैठे बैठे पट्टे क्या करते हैं, ऐसे जानबूझ के फट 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 क्लास में बैठे बैठे करते रहते हैं उसको, टीचर को परेशान करने के लिए। किसी के साथ ऐसा हुआ हो तो मेरे साथ शेयर ज़रूर करना है ना, मैंने तो बोला है तो पता चल ही गया होगा कि मेरे साथ तो हुआ ही होगा। हाँ, मेरा भी जूते में छेद हुआ है और मैंने उसे पहना भी है, देखा भी है कैसा महसूस होता है। कंकड़ जाने की जो पीड़ा है वो बहुत अच्छे से महसूस की है। आगे से मुंह भी खुला है मेरे जूते का कई बार <laughs> वो भी लेकिन हाँ ठीक है, मैं कर लेता था थोड़ी थोड़ी बदमाशी कभी कभार। <laughs> तो किसी रिच बॉय ने इन जूतों को छोड़ दिया था क्योंकि उसके पैर में, यानी उसमें एक जूते के नीचे होल हो गया था और ये जो होल वाला जूता है ये बिल्कुल भी साहेब को परेशान नहीं कर रहा था। साहेब इसे पहन के बहुत खुश था। For one who has walked barefoot, कोई भी ऐसा इंसान जो हमेशा नंगे पैर ही चला हो, even shoes with a hole is a dream come true. तो एक ऐसा जूते की जोड़ी मिल जाना जिसमें एक छेद हो, ये तो ऐसा है जैसे उसका सपना सच हो गया हो कि कम से कम सेम कलर के दिखने वाले हैं, सेम साइज के जूते तो पहनने को मिले हैं, भले ही छेद है तो है इसमें। But the game he was he is watching so intently, लेकिन वह खेल जो वो इतना ध्यान से देख रहा है, is out of his reach, वह उसकी पहुंच से बहुत बाहर है। दिस मॉर्निंग, अब एक और सुबह है, ये सुबह खत्म, एक सुबह यहां खत्म हो गई जहां पर वह टेनिस का मैच देख रहा था। अब एक और सुबह है, ये दूसरी सुबह है। This morning Saheb is on his way to milk booth. तो साहेब जो है अपने रास्ते पे जा रहा था दूध डेयरी पे। In his hand is a steel canister, उसके हाथ में एक स्टील का कनस्तर है, जैसे ये भी हो सकता है या केतली बोलते हैं अपन, वो हो सकता है। Now I work in a tea stall down the road, अब मैं एक चाय की दुकान पर काम करता हूं जो रोड के नीचे की तरफ है। ही सेज, कहता है, पॉइंटिंग इन द डिस्टेंस, यानी दूर इशारा करते हुए, उधर उस सड़क के नीचे एक चाय की दुकान है, वहां मैं काम करता हूं, ऐसे दूर दिखाते हुए, है ना। I am paid eight hundred rupees and all my meals, मुझे आठ सौ रुपये दिए जाते हैं और मेरा दिन भर का जो भी खाना है वो दिया जाता है। Does he like the job, तो यहाँ पर अनीस जंग उनसे पूछती है कि क्या आपको ये जॉब, आपको ये काम पसंद है? आई आस्क, मैंने पूछा। हिज फेस, उसका चेहरा जो था, आई सी मैं देख सकती थी, has lost the carefree look, यानी कि हमेशा बेपरवाह जो लुक उसके चेहरे पर दिखाई देता था वो खो गया। तो एकदम से उदास हो गया, मायूस हो गया कि भाई उससे पूछा तुम्हें अपनी नौकरी पसंद है, तो एकदम से दुख उसके चेहरे पर उभर आया। The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. तो जो स्टील का कनिस्टर था अचानक उसे बहुत ज्यादा भारी लगने लगा उस प्लास्टिक बैग की बजाय जो वो बहुत ही आसानी से अपने कंधे पर उठा लेता था। द बैग वॉज हिज, क्योंकि वो जो बैग था वो उसका खुद का था। The canister belongs to the man who owns the tea stop, और कनिस्टर जो है ये उस व्यक्ति का था जो उस चाय की दुकान का मालिक था। अब यहां पर कहना क्या चाह रहा है, सीधी सी बात, Saheb is no longer his own master. Saheb अब अपना खुद का मालिक नहीं रहा था, वह किसी और के यहां काम कर रहा था, उसके अनुसार ही उसे काम करना पड़ रहा था, वो जैसा कहेगा वैसा काम उसे करना पड़ेगा।
आई बात समझ में? इस तरीके से हम लोग देखें कि भैया यहाँ पर कनिस्तर जो है उसे किसी और का गुलाम होने का एहसास कराता है, और वहीं पर अगर हम प्लास्टिक बैग की बात करें तो वह उसे स्वयं का मालिक होने का बोध कराता है कि भाई मेरा मालिक मैं खुद हूं और कोई भी नहीं है। I am my own master, इस बात का भाव यहां पर हम देखते हैं। तो उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा और आपने बहुत अच्छे से इसे एंजॉय किया होगा। और सच में हम लोग अपना जीवन ऐसे जीते हैं कि जो हमारे पास नहीं है हम हमेशा उसके लिए विलाप करते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, फलाना नहीं है, ढिमका नहीं है। आप साहिब का जीवन देखो और उसके जीवन से अपने जीवन की तुलना करो और जिसमें भी आप मानते हैं उसका धन्यवाद कीजिए कि आपके पास कम से कम इतना है और आपके पास बुद्धि है, विवेक है आपके पास, और आपके पास क्या है, किताबें हैं। <laughs> एक ऐसी चाबी जिससे आप कोई भी ताला खोल सकते हैं, कितना भी बड़ा, कितना भी बाहर का आप सोच सकते हैं, कहते हैं ना आउट ऑफ द वर्ल्ड, कि जो मेरे बस के बाहर की बात है। एजुकेशन एक ऐसी की है जिससे आप जो चाहे हासिल कर सकते हैं, तो उसी के प्रति अपना समर्पण दिखाइए। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.